हमारे चैनल में आपका पुनः स्वागत है। आज हम बॉलीवुड की सबसे प्रतिभाशाली और बहुमुखी अभिनेत्रियों में से एक एकमात्र Alia Bhatt की अविश्वसनीय यात्रा में गोता लगा रहे हैं। लगातार सफलताओं और कुछ असाधारण प्रदर्शनों के साथ Alia निस्संदेह हिंदी फिल्म उद्योग में एक बड़ी ताकत बन गई हैं। तो आइए उनके उल्लेखनीय करियर और उनके द्वारा हासिल किए गए मील के पत्थर पर करीब से नजर डालें। Alia Bhatt की अभिनय यात्रा कम उम्र में शुरू हुई। 1999 में रिलीज हुई उनके पिता Mahesh Bhatt की प्रोडक्शन Sangharsh में एक छोटी भूमिका के साथ, जहां उन्होंने स्टार प्रीति जिंटा के युवा संस्करण को चित्रित किया। हालांकि यह उनके अभिनय करियर की शुरुआत थी, लेकिन उन्हें सफलता बाद में मिली जब उन्हें 2012 में रिलीज हुई करण जौहर की किशोर फिल्म Student of the में पहली मुख्य भूमिका मिली। जहां Student of the में उनके प्रदर्शन को मिश्रित समीक्षा मिली, वहीं Alia ने आने वाले वर्षों में कुछ उत्कृष्ट भूमिकाओं के साथ अपनी काबिलियत साबित की। Alia Bhatt की असली अभिनय क्षमता 2014 में रिलीज हुई road drama Highway में सामने आई, जहां उन्होंने एक अपहरण पीड़िता की भूमिका निभाई और उनके सम्मोहक प्रदर्शन ने उन्हें सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री का प्रतिष्ठित Filmfare Critics Award दिलाया। अपनी जीत का सिलसिला जारी रखते हुए Alia ने करण जौहर के Dharma Productions के तहत निर्मित व्यावसायिक रूप से सफल रोमांस दो States और Humpty Sharma Ki Dulhania में अपनी अभिनीत भूमिकाओं से दिल जीत लिया। सिर्फ एक असाधारण अभिनेत्री ही नहीं, Alia ने Humpty Sharma Ki Dulhania के साउंड ट्रैक के लिए भावपूर्ण Samjhawan Unplugged गाकर अपनी गायन प्रतिभा का भी प्रदर्शन किया। एक अभिनेता के रूप में उनकी बहुमुखी प्रतिभा को विभिन्न भूमिकाओं में प्रदर्शित किया गया, जैसे कपूर एंड सन्स, डियर जिंदगी और उड़ता पंजाब में परेशान युवा महिलाएं, जिसके लिए उन्हें आलोचनात्मक प्रशंसा मिली और सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री का Filmfare पुरस्कार मिला। अगले वर्षों में Alia ने विभिन्न शैलियों में उत्कृष्ट प्रदर्शन किया, रोमांटिक बद्रीनाथ की दुल्हनिया से लेकर गहन जासूसी थ्रिलर राजी और संगीत नाटक गली बॉय तक, जिसने उन्हें Filmfare में दो और सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री पुरस्कार दिलाए। कई ब्लॉकबस्टर फिल्मों में अपनी भागीदारी के साथ वर्ष 2022 Alia के लिए गेम चेंजर साबित हुआ। तेलुगु भाषा की पीरियड फिल्म आरआरआर में उनकी संक्षिप्त भूमिका से लेकर फंतासी फिल्म ब्रह्मास्त्र पार्ट वन शिव और बायोपिक गंगूबाई काठियावाड़ी में उनकी अभिनीत भूमिकाओं तक Alia ने दर्शकों पर एक स्थायी प्रभाव छोड़ा और अपार बॉक्स ऑफिस आनंद लिया। कार्यालय की सफलता। गंगूबाई काठियावाड़ी में, जहां उन्होंने नाम मात्र की वेश्या का किरदार निभाया था, Alia के असाधारण प्रदर्शन ने उन्हें सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री का एक और Filmfare पुरस्कार दिलाया। अपने अभिनय कौशल के अलावा Alia ने अपनी कंपनी इटर्नल सनशाइन प्रोडक्शंस के तहत नेटफ्लिक्स ब्लैक कॉमेडी डार्लिंग्स में अभिनय करते हुए प्रोडक्शन में भी कदम रखा है। एक युवा नवोदित कलाकार से एक सशक्त कलाकार तक Alia Bhatt की यात्रा वास्तव में प्रेरणादायक है।
उनका समर्पण, बहुमुखी प्रतिभा और अपने किरदारों में गहराई लाने की क्षमता उन्हें बॉलीवुड में एक सच्चा रत्न बनाती है। यदि आपको यह वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक करना और सब्सक्राइब बटन दबाना न भूलें। हमें आपकी पसंदीदा Alia Bhatt फिल्म या किसी अन्य अभिनेता के बारे में सुनना अच्छा लगेगा, जिसे आप हमें नीचे टिप्पणियों में शामिल करना चाहेंगे। आज हमसे जुड़ने के लिए धन्यवाद। अधिक रोमांचक सामग्री के लिए बने रहें। जल्द ही फिर मिलेंगे।